हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टो और चैनल, टाइवरी वित हमके फैमिली, आशा करते हैं आप सभी लोग स्वस्ता और मस्त होंगे, तो रिसेंटली हमने चिकमगलूर जो की एक हिल स्टेशने करना टका में, उसका थ्री डेस का एक टूर किया था, और हमने उस पे डिटेल व में जो आप वहाँ जाते हैं, तो आपको मस्त विजिट करने हैं, उसके बारे में हम बात करेंगे, तो अगर आप शहर से भीड़ भाड से दूर कही जाकर सुकुन की दो पल गुजारना चाहते हो, अगर आप पहाडों के तेड़े मेड़े रास्तों पे ड्राइव करना पस तो ये एक हिल स्टेशन है, जो कि करनाटका के वेस्टन घाट्स में मौजूद है, और ये जगा बैंगलोर से अराउंड 250 किलोमेटर दूर और मैसूर से अराउंड 180 किलोमेटर दूर है, और क्या आपको पता है, चिकमगलूर एक ऐसी जगा है, जहाँ पूरे भारत में कॉ तो हमारी लिस्ट में टॉप पे है हेबे वाटरफॉल, किसी ने कहा है, मंजिल में क्या रखा है, हमें रास्ते एंजॉय करने चाहिए, लेकिन ये ऐसी जगा है, जहाँ आप आके मंजिल और रास्ते दोनों एंजॉय करोगे, हेबे वाटरफॉल तक आने के लिए आपको ए अंदर आता है, और जीप रेट का कॉस्ट है 500 रुपीस पर परसन, आपको ये थोड़ा महेंगा लगेगा, लेकिन अब जब यहाँ पोच्छते हैं और नजारे देखते हैं, तो आपको पूरा लगेगा कि पूरा पैसा वसल हो गया है, ये वाटरफॉल अराउंड 170 मीटर उपर से गिरता है, और अगर जस्ट मांसुन सीजन के बाद आप यहाँ विजिट करते हो, तो क्या ही कहने, यहाँ वाटरफॉल की नीचे आप नहा भी सकते हैं, ये पूरी तरीके से सेफ है, इवन बच्चों के लिए भी ये पूरी तरीके से सेफ है, फ्रेंड्स हमारे ल तो undoubtedly वो मुल्यानगिरी पीकी रहेगा, मुल्यानगिरी पीक करनाटगा का हाइस पीक है, जो की around 600 and 300 feet पे है, यहाँ से आपको ऐसे breathtaking views देखने को मिलेंगे, जो शब्दों में बयान नहीं की जा सकते, यहाँ पीक पे मुलापपा स्वामी जी का एक मंदीर है, और उनी की ना नियारो भी बहुत है, तो अगर आप खुद से drive करके आ रहे हो, तो आपके पास अच्छी कासी driving skill होनी चाहिए, पीक तक पहुशने के लिए आपको parking area से around 500 steps का एक trek करके जाना पड़ता है, फ्रेंड्स, लिस्ट में अगला नाम है बाबा बुद्धन गिरी या दत्तात्रे पीट का, अगर आप यह जानने के लिए उस्सुख है कि कॉफी plantation की शुरुवात भारत में कहा से हुई, तो इसका जवाब आपको इस जगह मिलेगा, ऐसे कहा जाता है कि 17वी सदी में बाब कॉफी के पेट देखे, तब उन्होंने अपने पास कॉफी के कुछ बीज छुपा लिए, और वापस आने के बाद इस जगह उसनोंने ये प्लाइंड किये, चिक मंगलूर का वेदर कॉफी plantation के लिए एकदम suitable है, तो देखते ही देखते ये काफी बढ़ने लगा, और इस त श्री गुरू दत्तात्रे की फुट्प्रिंट्स भी मवजूद है, तो इसलिए इस जगह हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों के लोग विजिट करते हैं, है ना कमाल की बात, यहां से आप अपनी कार लेके, यहां जीप राइट लेके उपर तक बाबा पुदन पीक तक जा सकते हैं, और वहां से एक वाटरफॉल का नजारा भी आप इंज्वाइ कर सकते हैं, जिसे मानिक के धरा वाटरफॉल कहते हैं, उपर से आपको फुल लोग ग्रीनरी, पहाडों का एक अलग से काफी सुन्दर नजारा देखनी को मिलेगा, और इसी जगह से अगर आप ल जरी वाटरफॉल का, कुछ लोग इसे बटर मिल्क फॉल या दाबाडे फॉल्स भी कहते हैं, तो आप कन्फ्यूज मत हो जाना, ये वाटरफॉल मुल्यानगिरी और बाबा बुदनगिरी पीक के बीच में एक प्राइवेट प्रापरटी में सिचुएटेड है, हाँ आपन इसकी बनावटे, ये काफी हद तक हेबे वाटरफॉल जैसी ही है, हमें इस वाटरफॉल तक पोशने के लिए जीप राइट लेनी पड़ती है, और इसकी कास्ट है 200 रुपिस पर हेट, यहां अराउंड 70 मिटर उपर से पत्तरों के बीच होके वाटरफॉल गिरता है, यहा वहाँ जाने थोड़ा रिस्की मुझे लगता है, लेकिन यहां नीचे आराम से आप वाटरफॉल में नहा सकते हैं, और यह बच्चों के लिए भी कम्प्रेटली सेफ है, हम लोग जस्ट मांसुन के बाद यहां आए, तो आप देख सकते हैं वाटरफॉल अपनी फुल कैप किलोमेटर दूर है और हेबे वाटरफॉल के काफी नजदीक है, इन फैक्ट जिस जगे से आप हेबे फॉल्स के लिए जीप राइड लेते हैं, वही जगे से आपको लेप टन लेना पड़ता है यहां तक आने के लिए, आप अपनी कार से यहां तक आराम से आ सकते हैं, इस इस पार्क के ऊपर से वो नजारा एंजोई कर सकते हैं, आप देख सकते हैं, इस जगे से जो जेट पॉइंट के जो माउंटेन रेंजे से यह कितने सुन्दर तरीके से दिखाई देते हैं, भद्रा वाइड लाइप सेंचुरी, अगर आप वाइड लाइप को पसंद करते ह तो आपको बद्रा वाइड लाइप सेंचुरी ज़रूर विजिट करने चाहिए, यह एरिया अराउंड 500 स्क्वेर किलोमेटर में फैला हुआ है, यहां आप जीप सपारी लेके आ सकते हैं, फोरेज डिपार्मेंट के अनुसार यहां 30 टाइगर और अराउंड 20 लेपड से, क्या पता आप अगर लग्की हो तो आपको जीप सपारी की दवरान इनके दर्शन हो जाए, यहां आपको स्टे के वे आप्शन मिल जाते हैं। यहां आप आराम से 15-20 मिट बिता सकते हैं। अगला डेस्टिनेशन है हिरे कोलाले लेक। इस लेक को काफी कम लोग विजिट करते हैं। बट अगर आपके पास टाइम है तो यह लेक आप विजिट करने जरूर आईए। यह लेक काफी सुन्दर है जो आप देखी रहे है। यह मैनमेड लेक है जिसे चिकमंगलूर सिटी के पीने के पानी और इरिगेशन की जरूरत पूरा करने के लिए काफी सालों पहले बनाया गया था। यहां से आप मुल्यानगिरी पीक भी देख सकते हैं। यह परफेक्ट प्लेस है फोटोग्राफी के लिए। बेस्ट आम टू विजिट इस प्लेस इस अर्ली मॉर्निंग या फिर इविनिंग में। अगर आप चिकमंगलूर में हो जहां से भारत में काफी प्लेंटेशन की शिरुवात हुई है और आप काफी प्लेंटेशन टूर ना करें यह ऐसे कैसे हो सकता है। अगर आपके पास टाइम है तो आप यह जरूर कीजिए। यहां काफी सारे रिजॉर्ट या गेस्ट आउसे से जहां आप स्टे भी कर सकते हैं और वो आपको एक टूर भी आफर करते हैं। आप सिर्फ प्लेंटेशन टूर के लिए भी यहां रिजॉर्ट विजिट कर सकते हैं। यहां एक काफी मुजिएम भी है जो आप विजिट कर सकते हैं। या फिर चिकमंगलूर से रिटन आ रहे हैं तो उस वक्त आप यह विजिट कर सकते हैं। अराउंड 30 किलोमेटर चिकमंगलूर से पहले यह सिचुएटेड हैं। आप विजिट करके यह सोचने पे मजबूर हो जाओगे कि 900 साल पहले बिना किसी टेकनोलोजी का उपयक किये हुए यह मंदिर उन्होंने कैसे बनाये होंगे। हमारे चैनल पे इन दोनों मंदिरों के डीटेल विडियो मवजूद है जो आप जरूर देखिए। तो फ्रेंट्स आशा करते हैं यह विडियो आपको चिकमंगलू टूर प्लान करने में मदद करेगा। अगर आप बैंगलूर से आ रहे हो तो तीन दिन का टूर कैसे प्लान करना है यह जानने के लिए हमारे चिकमंगलू टूर के डीटेल विडियो आप देख सकते हैं। तो चलिए इस विडियो को अब यही समाप्त करते हैं। अगर आपको यह विडियो अच्छा लगा तो विडियो को लाइक कीजिए। अगर आप चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना मत भूलिए। मिलते हैं जल्दी एक नए विडियो में तब तक के लिए टाटा बाइबाई।